नमस्कार, मैं हूँ आचारे आसुतोस, जीवन मंत्रा में आपका स्वागत है आज हम चर्चा करते हैं, पाचन तंत्र को कैसे स्ट्रोंग बनाया जाए कैसे उसे क्रियासील बनाया जाए यह सबसे कॉमन सी समस्या है और पाचन तंत्र को कहा गया है, हमारे सरीर का इंजन है यह डाइजेस्टिव सिस्टम, पाचन संस्थान, यह इंजन है और जब किसी भी गारी का इंजन यदी खराब हो जाए तो फिर क्या स्थिती होती है? वात पित कफ इंबैलेंस हो जाता है गैस एसीडीटी की समस्या होने लगती है क्रोनिक कॉंस्टिपेशन होने लगता है सिर में दर्द, हेडेक की स्थिती, बेचैनी, अनिद्रा यह सारी समस्या, सरीर में फुर्ती का नहीं आना एक लेजीनेस बने रहना यह सारी समस्याओं का जर है आपका पेट, आपका डाइजिस्टिव सिस्टम और इसके लिए हम आज आपको एक सहज सी विधी ऐसी पध्धती बतलाने जा रहा हूँ, जिसका अभ्यास रोज दिन आपको करना है पंद्रह से बीस मिनट के लिए और अगले ही दिन आप इसका रिजल्ट इसका परिनाम देख सकते हैं चमतकारिक रूप से असर दिखाने वाला यह आसन है वज्जरासन बोजन के बाद रोज दिन आपको रात्री में चित शांत करके आपको इसमें बैठना है और कुछ भी नहीं करना आफ्टर मील, आफ्टर दिनर यू हैब तो सिट इन दिस पोस आपको इस आसन में बैठना है बस आईए हम आपको इसकी विधी बतलाते हैं बहुत ही साथ सी विधी है दोनों पैर को फैला लें आप इसका अभ्यास अपने बिस्तर पर भी बैठे बैठे कर सकते हैं दोनों पैर सामने की और रख लें धीरे से अपने दाहिने पैर को आरामदाय की स्थिती में मोर करके फोल करके ले जाएं पीछे की और फिर धीरे से अपने बाएं पैर को दोनों पैर के एरी दोनों तरफ से टिके हुए हो दोनों पैर के आंग उठा आपस में मिल जाए दोनों हथेली आरामदाय के स्थिती में दोनों घुटने पर रख लें दोनों आखें बंद भोजन करने के पस्चात आपको सौ कदम तहल ले फिर इस आसन में बैठ जाए इस आसन में बैठने के साथ ही आप देखेंगे कि आपका digestive system, आपका engine, आपका वात, पित, कफ, गैस, एसीडीटी और कफ, जनित, बीमारी, समस्याएं सबसांत होने लगती है chronic constipation, आपका पेट साफ होने लगता है कोई जुलाब लेने की भी जरूरत नहीं है आपको इसके लिए सिर्फ इस आसन का भ्यास करना है हाँ, एक दो छोटे-छोटे tips जरूर मैं बतला रहा हूं जिसको follow करके आप और ज्यादा इसे बहतर बना सकते हैं जैसे भोजन, हलका लें, सुपाचे लें भोजन करने के आधे घंटे पस्चाथ तक पानी न पिएं उसके बाद पानी पीना है तो गुनगुना पानी कोसे पानी का सेबन करें प्राता कालीं सो करके ऊठने के बाद, आपको उसा पान करना है उसा से पुर्व जो पान किया जाए, जो पीया जाए, उसे उसा पान कहते हैं गुनगुने जल का सेबन करें, फोरा सा सैर कर लें आपकी digestive system, पाचन संस्थान की समस्या, पेट की समस्या सत प्रतिशत दूर हो जाती है सिर्फ इसके अभ्यास से बस जरूरत है आपको इसके अभ्यास को करने की और कुछ नहीं है सिर्फ सोचने से बात नहीं बनती है आपको इसके लिए स्वतह प्रयास करना परेगा इस अभ्यास को करना परेगा, अपने जीवन में उतारना परेगा आप आज से ही इसका अभ्यास सुरू करें और इसका लाभ ले निश्चित रूप से आपको सत प्रतिशत इसका लाभ मिलेगा आज के लिए बस इतना ही कल पुनह मुलाकात होती है कुछ नए मंतरों के साथ, कुछ नए सुत्रों के साथ जीवन मंतरा चैनल को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँचाने के लिए इस ग्यान को बांटने के लिए इसे सेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें आपका दिन सुभो, नमस्कार